Hello my dear soul family, I hope आप सभी अच्छे हैं। आप सभी को गुड मॉर्निंग एंड नमस्ते एंड <laughs> सत श्री अकाल। जो भी जितने सारे शब्द होते हैं उन सबसे मैं आपका अभिनंदन करती हूँ। मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। आज की चैनलिंग बहुत ही अमेजिंग एंड बहुत डिफरेंट है, यानी कि आज की जो एनर्जी है, यानी कि ये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ चैनलिंग की, ये मॉर्निंग का छः बजे हुए हैं, फिक्स छः बजे हुए हैं, जहाँ पे मैं ये एनर्जी आप सबके लिए रिकॉर्ड कर रही हूँ। यानी कि आज की एनर्जी जो रहने वाली, यानी कि अब तक की जो एनर्जी आप सबने फेस की है वो बहुत ही डिफरेंट एंड बहुत डिफ़िकल्ट एनर्जी से आप सभी गुज़रे हैं एंड हम भी गुज़रे हैं, ठीक है, क्योंकि हम भी गुज़रेंगे तो आप भी गुज़रोगे, यानी डेफिनेटली हम सब एक ही एनर्जी के फील करते हैं, ठीक है। तो आ, जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ कि हम पिछली एनर्जी से बहुत अच्छे से निकले हैं, बहुत अच्छे से रिसीव की और बहुत अच्छे से उनको झेला एंड उनको रिसीव करके उनको हील किया, उनको एक मोड़ दिया, उनको एक एक नया प्लेटफॉर्म दे के उन्हें साइड में किया है। तो जैसा कि ये एनर्जी अचानक सेंड चेंज हुई है, इन सब में आपका भी बहुत बहुत योगदान है, क्योंकि आप सभी जो सोल हैं, जैसे कि मैंने बहुत सारी आपको guidance दी है एंड आपने भी खुद से बहुत सारी guidance को फॉलो किया है, तो आपने इस एनर्जी को बहुत अच्छे से टैप इन कर दिया है एक पॉजिटिव वे में, एक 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 कॉन्फिडेंस लेवल में, ठीक है। यानी कि आपने खुद उस चीज़ से निकलने के लिए डिसीज़न लिया एंड अपने आप को अलाउ किया है एक नई एनर्जी के लिए। एंड जो चैलेंजेस हम सबकी लाइफ में चल रहे थे, आ, हो सकता है कि चैलेंजेस सबके डिफरेंट डिफरेंट हों, लेकिन चैलेंज सभी एक्सेप्ट कर रहे थे एंड चैलेंज से सभी गुजर रहे थे। तो फाइनली आपने उनको उन चैलेंजेस से भागने के बजाय आपने उन्हें एक्सेप्ट किया और जिसके चलते ना एनर्जी में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आया है। ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है बहुत ही बड़ा और बड़ा और पॉजिटिव रहने वाला है। एक्चुअली में मैं आपको एक यहाँ पे ड्रीम शेयर करना चाहती हूँ जो अभी मुझे चार से पाँच दिन पहले के बीच में दिखा है, जिसमें मैंने देखा था कि मैं एक एक डिफरेंट जगह पे हूँ जहाँ मुझे नहीं पता कि वो जगह कौन सी है। और मैंने देखा कि बहुत बड़ी बटरफ्लाई जो जिसका कलर था ऑरेंज एंड लाइट येलो, दोनों कॉम्बिनेशन से उसमें येलो एंड ऑरेंज कलर दोनों थे। तो वो जो बटरफ्लाई थी वो मेरे राइट हैंड के हाथ, मतलब राइट हैंड पे वो आकर के बैठी हुई थी एंड वो सच में इस मतलब <clears throat> size में बहुत बड़ी थी।
और जिसको देखकर मैं खुश हो रही थी। तो मैं आइडिया तो तभी लगा चुकी थी कि सच में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि मेरे हाथों से बहुत सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्म होने वाली हैं, बदलने वाली हैं। तो एक तरह से वो चीज़, यानी कि मैं आपको पहले ही बता दूँ, मैं अपने ड्रीम पे बहुत कम बिलीव करती हूँ एंड बहुत कम मैं उनको आ, सच मानती हूँ। बट आज तक की लाइफ में मैंने जितने भी ड्रीम देखे हैं वो रियलिटी रहे हैं एंड मेरे लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहे हैं एंड बहुत ज़्यादा आने वाली चीज़ों के बारे में मुझे अवेयरनेस कराने के लिए वो साइंस हमेशा रहे हैं। बट ये मेरी कमी समझिएगा या कुछ भी कि मैं उन चीज़ों को आ, कम ट्रस्ट करती हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत लोगों से बात करती हूँ, सबसे उनकी एनर्जी पिक करती हूँ, तो मे भी हो सकता है कि ये जो मैसेज हैं या ये जो थॉट मेरे माइंड में आए हैं या मतलब ड्रीम के थ्रू, हो सकता है वो किसी और से रिलेटेड हो, तो मैं उन चीज़ों को बहुत कम डिकोड करती हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ ये सोच के कि आ, मतलब मैं अपनी ही कुछ चीज़ें आपसे शेयर करना चाह रही हूँ। जैसे कि बहुत टाइम पहले जब मैं ये जर्नी शुरू की थी तो मैं एक कर्मा रिलीज़ वाला मेडिटेशन कराई थी। तो जब वो कर्मा रिलीज़ वाला मेडिटेशन मैं कराया था तो पहली बार मैंने कराया था और पहली बार में सबके कर्मा रिलीज़ हुए थे एंड बहुत लोगों की थर्ड पार्टी रिमूव हुई थी एंड बहुत लोगों के यूनियन पॉसिबल हुए थे जब मेरी स्टार्टिंग हुई थी, ठीक है, एक से दो महीने के बाद की बात है। लेकिन जब मैंने वो कर्मा रिलीज़ वाला कराया तो मेरी जो थी, आई I mean मेरा लंकी लंका बहुत गंदी तरीके से लगी थी, मतलब मेरे को बहुत तरीके से आ, उसका इफ़ेक्ट देखने को मिला था। तो वो दिन था कि आज का दिन है, मैं कर्मा रिलीज़ वाला मेडिटेशन खुद के साथ में कनेक्ट करके नहीं कराती हूँ। हाँ, ये ज़रूर है कि मैं उन्हें गाइड कर देती हूँ, इस तरह से कीजिए, इस तरह से कीजिए, लेकिन मैं खुद के साथ बिठा के वो मैं क्लीन नहीं करवा सकती, because जो मैं कराती हूँ डेफिनेटली वो वर्क करता है। तो ऐसे ही अभी मैंने जो न्यू मून फुल मून का रिचुअल्स निकाले हैं, तो जैसे ही मैंने ये सारी चीज़ें शुरू की तो वो वर्क करी हैं, डेफिनेटली वर्क करी हैं। यहाँ पे स्टूडेंट्स होंगे जो मुझे सुन रहे होंगे तो प्लीज़ कंफर्म करके बताइएगा कि वो वर्क करा है या नहीं, जो मैंने रिचुअल्स आपके साथ में कराए हैं। तो वो जब मैंने कराए तो उसका इफ़ेक्ट भी मुझे बहुत अच्छी तरीके से देखने को मिला है। तो मेरा ये कहने का इतना सा आ, मतलब है कि हम जो करा रहे हैं एंड हम जो कर रहे हैं, हमें उस चीज़ के प्रति बहुत अवेयर होना चाहिए, क्योंकि हमारी एनर्जी सच में प्योर होती है, सच में ही एक काइंडनेस पर्सन होते हैं हम, और हम अपने जब हमें लगता है कि सामने वाला दुखी है तो हम अपने आप को ही न्यौछावर करना पसंद करते हैं। ऐसा मैं अपने आप के लिए बोल रही हूँ। हालांकि जब मैं ऐसी हूँ तो सभी ऐसे हैं, मैं ऐसा मान के चलती हूँ। तो हम क्या है कि हम दूसरों के दुख को देख करके हम अपने दुख को भूल जाते हैं, अपने आप को सेक्रीफाइस कर देते हैं। और यही चीज़ बार बार मेरे साथ हो रही थी, क्योंकि मेरे अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा वर्क कर रही है, क्योंकि मैं ऐसी ही हूँ शुरू से। तो मुझे इस चीज़ का लेसन बार बार सिखाया गया है बार बार बताया गया है कि इतना भी मत करो कि आप खुद उसको मतलब आपको खुद उसका झेलना पड़े। ठीक है? तो वो सारी चीज़ें मैंने समझ में आई एंड जो वो मैंने बटरफ्लाई देखी तो यानी कि ये सच है कि अब आपके आने वाले आ, मेरे जो वीडियोज़ होंगे वो बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से जुड़े होंगे, बहुत सारी चीज़ों से जुड़े होंगे एंड बहुत सारे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल एंड बहुत सारी नॉलेज से भरे होंगे, ठीक है? तो यहाँ पे मैं बात करने आई हूँ अवेयरनेस की एंड आपके चैनल मैसेज की। तो चैनल मैसेज ये है आज का कि आज की जो एनर्जी है बहुत ही पावरफुल रहने वाली है, बहुत काइंडनेस रहने वाली है, यानी कि आज पहली बार अपनी ज़मीन से जुड़ेंगे। अपनी ज़मीन से मतलब है कि आप रियल में जो हैं, एक तो होता है कि हम बनने की कोशिश करते हैं और एक होता है कि आप हो, आप डिज़र्व करते हो, आप ऑलरेडी वो हो, लेकिन हो सकता है कि किसी कारणवश या किसी के चलते हुए आप उस चीज़ से दूर हो गए थे या उस चीज़ से आप वो अपने आप को डिटैच कर लिए थे या फिर आप भूल गए थे एंड आप अब दुनिया की चीज़ों में आकर के उसी की तरफ बिहेव करने लगे थे। तो वो अब आपको पता चलेगा कि आप रियल में हैं क्या, ठीक है। आपको अपनी पावर, आपकी स्ट्रेंथ, आपके अंदर की अबंडेंस, आपके अंदर की प्रॉस्पेरिटी, आपके अंदर का विजडम, ये सब आज आपको देखने को मिलेगा। एंड आज आप कुछ मिराकल को भी फील करेंगे जो अब तक कुछ लोग ऐसे थे कि आ, आ, मतलब जिनका फेथ इस जर्नी से डगमगा गया या इस जर्नी को लेकर के या फिर स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर के आपके बहुत सारे कंफ्यूजिंग एंड बहुत सारी चीज़ें आपको लग रही थी कि छोड़ो यार क्या ही करना, हम सारी चीज़ों से थक गए हैं, इन सबको सुन सुन के पक गए हैं, हमें कुछ चीज़ों को फॉलो नहीं करना है एंड हमें किसी को नहीं देखना है, because आप एक थोड़ा सा आइसोलेशन वाली एनर्जी में जा रहे थे। एंड तो ये जो आज का दिन है आपको आइसोलेशन से बाहर निकालेगा, आपको राइट एंड रॉन्ग के बीच में जो एक पतली सी लाइन है उसका मायना समझ में आएगा, उसकी मीनिंग समझ में आएगी कि सही और गलत कुछ नहीं है, इस बीच की जो एक रेखा है उसे समझना है कि ये है कि जहाँ हम सही और गलत से परे हैं, क्योंकि सही और गलत थ्री डी लाइफ के लिए है, लेकिन अगर हम सोल लेवल पे बात करें तो सोल लेवल पे ना कुछ सही है ना कुछ गलत है, लेकिन हम एक एक फिज़िकल फॉर्म में है, एक बॉडी लेवल पे, एक स्ट्रक्चर में हम ढले हुए हैं। एक हम हम सबको इस सोल के लिए एक मंदिर मिला है, यानी कि एक शरीर मिला है, तो इस शरीर के कुछ रूल हैं, कुछ इस शरीर की कुछ मर्यादाएँ हैं जिनको हमें एक एक लिमिटेड में रख के हमें उन चीज़ों को आगे लेके जाना होता है। तो ये चीज़ अब आप मतलब बहुत बारीकी से समझेंगे कि शरीर के साथ और आत्मा के साथ संबंध क्या है एंड कैसे इन दोनों के बीच में अपने आप को मैनेज करके रखना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो इशू हो रहे थे आपको बैलेंस करने में हो रहे हैं, क्योंकि आप क्या है ना कि हमारे साथ क्या होता है कि जहाँ पे सामने वाला लोग मतलब अच्छे बिहेव करना शुरू कर देते हैं तो हम उन पे ज़रूरत से ज़्यादा ट्रस्ट करना शुरू कर देते हैं, चाहे वो हमारे साथ में कितना भी गंदा करके गए हों, फिर से हम उन पे ट्रस्ट करते हैं। और यही चीज़ हमें बार बार मैनिपुलेट करती है, बार बार हमें स्टक्स वाली एनर्जी में लेके जाती है। ऑफकोर्स आप उन्हें माफ़ कर दीजिए, ऑफकोर्स आप उनको मौका दीजिए, बट आप अपनी एनर्जी को बचा के रखिए। आप अपनी एनर्जी को देखिए कि आप ज़रूरत से ज़्यादा एनर्जी कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा आपकी एनर्जी कहाँ खर्च हो रही है। ये चीज़ पे आज आप पूरे दिन मनन करने वाले हैं, क्योंकि आपकी जो एनर्जी है वो वेस्ट जा रही है, ये आज आपको रियलाइज़ होगा। साथ में आप अपनी एनर्जी को स्टोर करना शुरू करेंगे एंड आप चूज़ करेंगे पीस को एंड चूज़ करेंगे आप साइलेंस को और आप चूज़ करेंगे अपने आप को, ठीक है। तो ये आज की आपकी करंट एनर्जी रहने वाली है D M and D F की। तो D M and D F की एनर्जी के बारे में, यानी कि हम डी एफ के I mean D F D M के बारे में बात करें तो डी एम इस टाइम बहुत अच्छी एनर्जी में तो है, हम ये नहीं कह सकते कि बुरी एनर्जी में है, बट बहुत ज़्यादा रियलाइजेशन वाली एनर्जी में है। इनफैक्ट उनको पता चल रहा है कि हाँ, ये ज़रूर है कि ये जर्नी के बारे में नहीं पता चल रहा है, लेकिन उनको आपकी वैल्यू के बारे में पता चल रहा है कि आपकी वैल्यू उनकी लाइफ में क्या है, आपके बिना वो कैसे हैं एंड आपके बिना, आपके सपोर्ट के बिना वो कितना नीचे के लेवल पे आ गए हैं जब से आपसे वो दूर हुए हैं, जब से आपसे कांटेक्ट में नहीं हैं, तो कितना आपके जी, उनके जीवन में बदलाव आए हैं। और जो भी बदलाव आए हैं अच्छे नहीं रहे हैं। अच्छे मीन्स कि आ, मतलब बहुत सारी चीज़ों से उन्हें होके गुजरना पड़ा है और बहुत सारे ट्रिगर्स, बहुत सारे कर्मा, यानी कि एक साथ में उनके जीवन में बहुत सारी आपदाएँ या विपदाएँ बहुत आ, मतलब टूट पड़ी थी। ये सारी चीज़ उन्हें अब रियलाइज़ हो रही है। तो आप यहाँ से आने आने वाला समय जो है, यहाँ पे डिवाइन एंड फेमिनिन मैस्कुलिन जो हैं वो दोनों एक सेम एनर्जी में आएंगे। और यहाँ पे हमारी फेमिनिन अभी रिलैक्स वाली एनर्जी में है, हाँ थोड़ा सा डाउटफुल में है, लेकिन अगर आप इस डाउट को निकाल देती हैं तो प्रॉपर आपके मैस्कुलिन जो हैं वो भी डाउटफुल एनर्जी से बाहर आकर के आपके साथ कांटेक्ट को क्रिएट करेंगे। एंड सबसे बड़ी जो न्यूज़ है उनके लिए है जो लॉन्ग डिस्टेंस में है, जो बहुत टाइम से मिले नहीं हैं, अदर कंट्री से आपके डीएम या आपके पार्टनर हैं, तो बहुत जल्दी आपका कोई डेट प्लान होने वाला है, कोई टाइम फिक्स होने वाला है जहां आप एक दूसरे को एक दूसरे को मिलेंगे, एक दूसरे को कांटेक्ट करेंगे एंड एक दूसरे के सामने आएंगे। तो यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस वाले के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप रेडी हो जाएं, अपने अपना मेकअप सेकअप कर लें, अपने <laughs> हेयर वगैरह अपने ठीक करवाना शुरू कर दें, अपने लिए अच्छे अच्छे ड्रेसेस वगैरह रेडी कर लें, because वो एक गाना है कि क्या तुम्हें पता है ए गुलशन मेरे दिलबर आने वाले हैं। तो ये चीज़ है कि अब आपको ये गाना गाना चाहिए एंड पूरी कायनात को बोलना चाहिए, पूरी नेचर को बोलना चाहिए, सबको इन्फॉर्म करना चाहिए कि मेरे मेरी जो काउंटर पार्ट सोल है वो आने वाली है। तो बस उस इंजॉय को कीजिए एंड अपने आप को पीसफुल रखिए, बिल्कुल भी अपने आप को डाउटफुल एनर्जी में मत रखिए एंड अपने आप को बैलेंस करते हुए, अपने आप को अलाइन करते हुए, इस जर्नी को ग्रेटिट्यूड देते हुए आगे बढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। डिवाइन आपके फुल सपोर्ट में है, डिवाइन आपको फुल फुल्ली सपोर्ट कर रहे हैं। बस आपको ट्रस्ट करना है एंड इस एनर्जी को अलाउ करना है। तो या ये है आज की चैनलिंग। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुई है। रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ कमेंट करना नहीं भूलिएगा, वरना मैं सच में <laughs> आपके घर आके मारूंगी आपको। मारूंगी इन द सेंस ऐसे नहीं मारूंगी, लेकिन हाँ आपको फील कराऊंगी कि आज आपने अच्छा ऐसा इसलिए हुआ कि मैंने आज आरोही मैम को कमेंट नहीं किया, ऐसा फील कर पाओगे, ठीक है। मैं आपको रियलाइज़ करवा दूँगी, <laughs> मतलब गलत नहीं करूँगी, जस्ट थोड़ा सा मजाक कर लूँगी। हाँ मतलब ऐसा मत सोचिएगा कि मतलब मैम क्या करेंगी। तो अपने आप को भूलना नहीं है, मुझको रिव्यू देना एंड कमेंट करना, और आपकी लाइक का और कमेंट का मुझे वेट रहेगा। रहा सब्सक्राइब करने का, जो नए नए मेरी नई सोल जो मेरे से जुड़ी हैं, आपका वेलकम है। चाहे आपका दिल कहे, आपका गट फीलिंग कहे मेरे साथ जुड़ने का, मेरी एनर्जीज के साथ में काम करने का, तो आपका दिल से वेलकम है। अगर नहीं है तो भी आप मुझे सुन के जा सकते हैं। सबके लिए गॉड ब्लेस है जो भी इस चैनल पे आता है एंड uh, इस वीडियोस को सुनते हैं, उनके लिए बहुत पॉजिटिव वाइब्स मैं यहाँ पे सेट करती हूँ। तो डेफिनेटली आपको पता होगा कि मेरी वीडियो सुनने के बाद आपको कितनी पॉजिटिविटी एंड कितनी पॉजिटिव वाइब्स आपको मिलती होंगी। ये बताना ज़रूर मत मत भूलिएगा कि बताना कि मेरी वीडियो सुनने के बाद आपको फील कैसा होता है, ठीक है। इसका मुझे वेट रहेगा। तो या इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगी, जैसे कि मैंने अभी कुछ टाइम पहले एक कमेटी पोस्ट किया है जहाँ पे मैं three questions and Akashic record, जहाँ पे पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर के बारे में आपको बताया जाएगा एंड आपका आकाशिक रिकॉर्ड चेक किया जाएगा, जहाँ पे आपकी जो भी चीज़ें हैं पास्ट लाइफ से रिलेटेड, प्रेजेंट से रिलेटेड एंड फ्यूचर से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं आपके, वो मैं क्लियर करूँगी। साथ में आपके 7 चक्राज हीलिंग, यानी कि बहुत ज़्यादा आपकी एनर्जी स्टक हो गई है, आपको पता नहीं चल रहा है कि कौन सा चक्रा आपका अनब्लॉक है, ब्लॉक ब्लॉक में चल रहा है, बहुत कोशिश करने के बाद भी वो चीज़ आपकी रिलीज़ नहीं हो रही है, तो उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और खुशियाँ फैलाते रहिएगा। Bye bye.